दोस्तों नमस्कार आपका विम्ला देवी यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है आज हम आपको बताने वाले हैं गुटने का दर्द और एक छोटा सा उपाई उसके लिए यदि आप करेंगे तो हो सकता है आपका गुटने का दर्द गायब हो जाए चली जानते हैं ऐसा क्या कौन सा सरल उपाई है जो आप कर सकती है यदि आपके गुटनों में दर्द है अक्षर 40 या 45 की उमर में जाने के बाद या इससे ज़्यादा उमर की होने के बाद अक्षर लेडी के गुटनों में दर्द होने लगता है या इससे ज़्यादा उमद की होने के फश्चात खुटनों में दर्द होने लगता है तो उससे निचात पाने के लिए एक छोटा सा सरल उपाय कर सकते हैं आप आप किसी मंदिर में जाए आप से दी मंदिर में आपको अपने से बुजर्ग महिला यदि आपको मिलती है तो उसे आप थोड़ा दान दक्षिना करें जो थोड़ी गरीब लोग होते हैं उनके लिए और उनसे आप आसिरवाद ले इस तरह से आप चाहे उनकी सेवा करें या उनको किसी तरह से सुख पहुचाने की किरपा करें यदि वो आप पर प्रशन हो इस तरह से आपको आपने उनकी ब्लीशिंग लेनी है आप उनके पैर चू सकते हैं कुछ दान कर सकते हैं या आप उनकी किसी भी तरह से शेवा कर सकते हैं यह जब आपको वो अपनी ब्लीश प्रेशानिया वह आपकी छूमंतर हो जाएगी यदि आपकी घर में जैसे सुसराल पक्स में आपकी सास है या सास से समंदिताई सास चचय सास है तो आप उनकी शेवा कर सकते हैं और उनसे आशिरवाद पा सकते हैं यदि आप ऐसा करेंगे तो आपको सुख और आपके दि कायब हो जाने की उमीद करते हैं मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें शेयर करें बैल आपको दबाए धन्यवाद